हेलो एवरीवन, तो अब अपन कूदने वाले हैं Coding पार्ट पे कि Linked List जो है वो Coding में दिखता कैसा है। जब एरे डिफाइन करते तो वो तो भैया ऐसा दिख जाता था, सिंपल सा बना दिया, जीरोथ इंडेक्स पे एक डाल दिया और फर्स्ट इंडेक्स पे दो डाल दिया and so on, right. But अब अपन देखेंगे Linked List में क्या होता है। Linked List दो तरीके के बन सकते हैं, एक क्लास से बन सकते हैं, ठीक है, दूसरा स्ट्रक्चर से बन सकते हैं। दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हो, सिंटैक्स सेम रहता है। मैं प्रेफर करूंगा कि आप लोग क्लास से करो क्योंकि आपके क्लास के कॉन्सेप्ट्स भी हैं वो थोड़ा क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। एक मैंने क्लास डिफाइन करी यहाँ पर नोड नाम की, ठीक है, क्यों वो देखेंगे अभी। मैंने इसको पब्लिक कर दिया। पब्लिक मतलब, पब्लिक का मतलब है ये बन चुकी है अब सरकारी प्रॉपर्टी भैया, ये पूरे प्रोग्राम में से कहीं से भी एक्सेस हो सकती है, ठीक है, कोई भी आके इसको छेड़ सकता है, <laughs> ठीक है। तो अब इसमें हम एक इंटीजर डेटा टाइप का डेटा वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे। इसमें होगा अपना सारा मेन मसाला, इसमें वैल्यूज होंगी जो यूजर को दिखेंगी, वन टू थ्री फोर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब फिर अगर जैसे हमको इंटीजर की Linked List बनानी है तो हम यहाँ इंट कर देंगे, कैरेक्टर की बनानी है तो हम कैर कर सकते हैं, ठीक है, बूलियन की बनानी है तो यहाँ पे बूल कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, मेरा कहने का ये मतलब है। अभी फिलहाल मैं इंट के तौर पे आपको समझा दूं क्योंकि इससे थोड़ा इजीली समझ पाओगे। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने किया है एक नेक्स्ट वेरिएबल डिक्लेयर, किस डेटा टाइप का, एक ये कुछ चीज है, इसका क्या मतलब है मैं समझाता हूँ। नेक्स्ट क्या स्टोर करेगा, नेक्स्ट स्टोर करेगा एड्रेस, ठीक है, किस चीज का एड्रेस, नोड का एड्रेस, जो अगला जो नोड होगा, ठीक है, उसका एड्रेस स्टोर करेगा, ठीक है। जैसे वन एक नोड है हमारा, वो स्टोर करेगा टू का एड्रेस, और जो टू है वो स्टोर करेगा थ्री का एड्रेस, और ये अपनी पूरी बन गई Linked List. जो थ्री होगा वो मान लो करेगा नल को ऐड, ठीक है। अभी मैं क्या करूंगा, यहां पर एक कंस्ट्रक्टर बनाऊंगा। कंस्ट्रक्टर क्या होता है अभी थोड़ी देर में समझा रहा मैं, बस इंट नम। अब बोलोगे भैया ये नम कहां से आ रहा है, क्या हो रहा है भैया, कुछ समझ ना आ रहा है यार, थोड़ा सब्र कर लो, बस सब समझाता हूं, बस साथ में जुड़े रहो। तो अब मैंने क्या किया, अब मैंने जो डेटा वेरिएबल है उसमें मैंने डाल दिया नम को, ठीक है, और जो नेक्स्ट मेरा था वो पॉइंट कर दिया मैंने नल को। अब बोलोगे भैया, अब बोलोगे भैया इसमें ये क्या हो गया, तो अब हुआ ये है कि जो ये कंस्ट्रक्टर होता है, कंस्ट्रक्टर क्या होता है, कंस्ट्रक्टर एक वो फंक्शन होता है जिसको पूरे टाइम खुजली रहती है, जब भी नोड को कोई कॉल करेगा और ऑब्जेक्ट बनेगा तब तब ये रन करेगा।
ठीक है, हम फर्स्ट हम फर्स्ट वाली चीज इसको खुजली रहती है, ठीक है। तो अब कोई तो यहाँ पर मेरे को नम ला के दे देगा, ठीक है, पैरामीटर में नम आएगा मेरे को, एक नंबर आएगा जो कि नंबर मैं इस डेटा में डाल दूंगा, राइट। और उसका नेक्स्ट जो होगा वो हो जाएगा नल को पॉइंट। अब इसका क्या ओवरऑल मतलब निकलता है वो मैं आपको नोट्स के थ्रू समझाता हूँ। तो अभी अपन थोड़ा जो कोड लिखा हुआ था उसको एक्सप्लेन तरीके से देखते हैं, ठीक है। क्लास नोड मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया था क्या है, नोड एक क्लास का नाम है। अब आप बोलोगे भैया क्लास क्या होता है, तो मैं बोलूँगा भैया जाके पहले ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड Programming पढ़ के आओ यार। अब पब्लिक का मतलब क्या है, पब्लिक मतलब ये जितना भी मसाला है ना, ये पूरे कोड में से, पूरे प्रोग्राम में से कहीं से भी कोई भी एक्सेस कर सकता है। यहीं पे अगर प्राइवेट होता तो ये बन जाता अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी, अभी ये है फिलहाल सरकारी प्रॉपर्टी, ठीक है। अब डेटा में क्या है, डेटा में है अपना माल मसाला, Linked List के जो नोड्स हैं, ठीक है, ऐसा एक नोड बनता है ना, फिर उसके आगे ऐसा नोड, तो यहाँ पे जो फिल किया जाता है वो है डेटा, ठीक है। नेक्स्ट नोड में क्या है, जो हमने बताया था ना कि एक नोड को दो हिस्से में डिवाइड किया जाता है, तो इसमें आता है अपना डेटा और ये है वो डेटा, और इसमें आता है नेक्स्ट, तो ये है वो नेक्स्ट, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा थोड़ा थोड़ा, बाकी मैं समझा रहा हूं धीरे धीरे। अभी नेक्स्ट में क्या है, नेक्स्ट नोड का एड्रेस है, नोड का एड्रेस, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, एड्रेस है किस टाइप का, मतलब किस चीज का एड्रेस है, नोड का एड्रेस है, राइट। तो अब आगे कोई नोड होगा उसी का एड्रेस, इस पूरे का एड्रेस यहां पर स्टोर होगा, इस और आगे इसके कोई होगा तो इसका एड्रेस यहां पर स्टोर होगा, ठीक है। अब ये चीज क्या है भैया, ये चीज है कंस्ट्रक्टर, जो मैं बताया, जिसको बहुत खुजली रहती है, ठीक है। इसको इतनी खुजली रहती है, जब भी कोई नोड का ऑब्जेक्ट बनाएगा तब तब ये कूद पड़ेगा, हम फर्स्ट हम फर्स्ट हम चलेंगे, ठीक है। तो भैया इसको चला दिया जाता है और इसमें एक डेटा हमने पास कर दिया है नम करके, और वो नम जो है वो आएगा कहीं नीचे से और वो डेटा में घुस जाएगा। मतलब डेटा में हम एक वैल्यू डाल रहे हैं यहाँ पर, और नेक्स्ट में क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट में नल कर रहे हैं। तो इस पूरी चीज से होगा क्या, ठीक है, इस पूरी चीज से होगा ये कि यहां पर एक अकेला नोड बन जाएगा, यहां हो जाएगा नम, यहां पर हो जाएगा नल, इस पूरे कोड से इतना हो रहा है बस। वैसे मैंने नोट्स में सब लिख के दे दिया है, बहुत आसानी से एक बार ही पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। अब नेक्स्ट मॉड्यूल में हम देखेंगे Linked List कैसे एक्चुअली बनेगी, कैसे उसमें डेटा घुसेड़ा जाएगा, कैसे क्या होगा, सब चीज कोड के जरिए हम समझेंगे और देखेंगे कि Linked List जब आउटपुट होती है तो कैसी दिखती है। ठीक है, तो चलो तब तक के लिए बाय बाय।